वेल्कम वेल्कम है आप सभी का मेरे चैनल पर एक बर फिर से हाजिर हुई हूँ आलू की सबजी के साथ जो की बहुत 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 ही ज़्यादा स्वादिश्ट है यह देखें गाड़ी ग्रेवी वाले आलू बहुत ही स्वादिश्ट सबजी है इसे बनाकर जरूर देखेंगा चलिए रेसिपी शुरू करते हैं बनाना इससे पहले की रेसिपी बनाओं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर लाइक भी कर देजिएगा बहुत मिनत लगती है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा जीरे को अच्छे से चटकने दें जीरो फिर हींग डालें मेरे वर्ड्स थोड़े खराब से हो जाते हैं प्लीज इग्नोर किजीए का मेरे वर्ड्स को और मेरे रेसिपी लेकिन बहुत अच्छी बनी है इसे आप पूरी देखिएगा कि कैसे बनाई मैंने फिर पहले जीरा डालना है और हिंग डालनी है फिर अब हम चॉप किये हुए प्यास डालेंगे अच्छे से प्यास को इतना जैदा भी नहीं भूनना है ब्राउन होने से पहले ही हमें इसमें पाके की चीज़ें डालनी है सच में ही बहुत मेहनत लगती है पहले सबसियां काटनी होती है फिर वीडियो को शूट करना एडिट करना तो यह देखें फिर हरिमिच डाल दें एडिट करने के बाद फिर एक्सपोर्ट करना होता है उसके बाद फिर अपलोड करना होता है टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग्स बहुत सारा होता है एडिटिंग के लिए वीडियो बनाने के लिए तो बहुत टाइम लगता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिये का उसके बाद हम डालेंगे लसुन जैसे ही थोड़े से प्याज पक जाएंगे तो हरी मिच डालेंगे फिर डालेंगे लसुन और अद्रक का पेस्ट लसुन और अद्रक को मैंने इकठा ही उट लिया था पीस लिया था तो इसको डालेंगे बहुत अच्छी खुश्पू आ रही है बहुत ही जादा अच्छी लसुन और अद्रक की खुश्पू तो लाजवाब होती है बहुत ही अच्छी खुश्पू हो जाती है और टेस्ट भी वैसा ही बन जाता है जैसे की खुश्पू होती है उसके बाद फिर हम टाल देंगे इसमें टमाटर की प्यूरी डाल देंगे आप चाहें टमाटरों को मिक्सी में भी प्यूरी बना सकते हैं या फिर कदू कस्पी कर सकते हैं अच्छे से टमाटरों को भी पकालेंगे हम आपति अच्छे से जब कमाटर् भूण जाएंगे हमें यह जो टमाटर हमने कैनल पियूरी डालनी है और एक चौप किया हुआ है वह हम बाद में डालेंगे दो टमाटर ले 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 चार-पांच आलू थे तो एक टमाटर की प्यूरी बना कर हमने पहले डालनी है और एक टमाटर को हमने कट करके रख लिया है चौप करके रख लिया है बड़े-बड़े पीसीज में वो आगे डालेंगे हम तो अब यह मसाला जो है पक चुका है तो यहां पे फिर आप लाल कश्मीरी मिच ढालिए और आम चूर ढालिए शोरी आम चूर नहीं यह धनिया पौडर है और थोड़ी सी हल्दी भी डाल दीचिए अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह सूखे मसाले अच्छे से हम इन सूखे मसालों को मिक्स कर लेंगे अगर कोई आपको एक्स्ट्रा आवाजें आरी होंगी तो प्लीज इग्नोर कीजिएगा देटाइम है तो कहीं से कभी कोई आवाज कहीं से आती है कभी कोई आवाज कहीं से आ जाती है यह देखें तो अच्छे से अब हमारे यह जो सूखी मसाले थे वो मिक्स हो चुके हैं अच्छे से यह आलू चो है हमने बॉइल भी कर लेने हैं चार पांच आलू को आप बॉइल कर लीजिए बॉइल करने के बाद ही हम इस मसाले में आलू को डालेंगे तो मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है फिर हम इस में डालेंगे लाल मिच पाउडर थोड़ा से लेकिन जो हमने कशिमीरी लाल मिच डाली थी तो उसका तो तीखा पर नहीं होता है लेकिन उससे क्या होता है कि कलर अच्छा आजाता है और यह जो लाल पाउडर मिच डाली है इसका थोड़ा सा तीखा पन होता है और जो ग्रीन चिली बीच में डाली है वो भी हमने थोड़ी सी ही डाली है ग्रीन चिली का भी अपना ही एक टेस्ट होता है खुश्वू होती है फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे थोड़ा सा बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल देंगे तो इसी ग्रेवी के लिए अब ही तो मसाले को ही पानी में अच्छे से बनाना है हमें तो यह देखें जब पानी सोख जाए और मसाला जो है वो तेल चोड़ने लगे तो इस टाइम पे हम कोई भी सबजी डाल सकते हैं जो हम आलू उपाले हैं हमने वो हम इसमें डालेंगे अच्छे से थोड़ा सा और बॉइल करना है तड़के को जितना हम ज्यादा पकाएंगे अच्छा ही बनेगा बहुत अच्छा हो जाएगा तड़का फिर जब यह तड़का तड़के में तेल दिखाई दे कि समझो की पानी जो है वो खत्म हो चुका है तड़के में से तो इसी स्टेज पे हम उबले हुए अपने आलू डाल देंगे आलू को फिर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे लेकिन हमें इस टाइम पे जो फ्लेम हमारी है वो कम रखनी है स्लो रखनी है अगर हम यह फ्लेम को हम ज्यादा कर लेंगे फुल कर लेंगे तो इससे क्या होगा कि यह जो ग्रेवी बन गई है हमाई थोड़ी सी बिलकुल ही खत्म हो जाएगी सुख जाएगी ज्यादा आच पर और आलो बिलकुल सुख से जाएंगे और जुट जाएंगे आपस में इसलिए इसको लो फ्लेम पे ही बनाना है ताकि यह जो हमारा मसाला है वो आलो में अच्छे से जजब हो जाए और इसी के साथ ही जो हमारे चौप किये हुई टमाटर है यह भी आप डाल दीजिए जब हम आलो डालेंगे फी टमाटर भी साथ में ही डाल देंगे तो जब तक हम सबजी को लो फ्लेम पे पकाएंगे तो टमाटर भी अपने पक जाएंगे पहले भी टमाटर हमने डाला था लेकिन उसकी प्यूरी बना के हमने डाला था अब हम टमाटर को प्यूरी बना के नहीं पीसिज में डाल दिये तो यह देखें सबजी कितने अच्छी लग रही है आप यह सबजी जो है इसको भस हमने थोड़े देर और पकाना है लेड लगा के पकाना है फिर आपने नमक क्या करना है कि नमक बाद में डालना है क्यूंकि पहले नमक की जज्चमेंट नहीं होगी तो जब यह हमाई सबजी इस तरह से सब कुछ डालने के बाद बिना पानी के तयार हो जाएगी तो आपने इस टाइम पे नमक डालना है तो थोड़ी देर इसको हम लिट लगा के पका देंगे कि ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से आलों के अंदर तक चले जाए और यह आप इसमें जब टमाटर डालेंगे उसके थोड़ी देर के बाद मलाई डालीजिए एक दूचे मलाई डालीजिए या फिर फूड़ क्रीम डालीजिए इससे क्या होता है कि सबजी जो है सबजी का जो टेक्स्टर है वो बहुत ही सौफ्ट हो जाता है ऐसे नरम नरम सी बनती है सबजी ऐसे कि इसकी ग्रेवी जो है वो भी बहुत ही अच्छी बन जाती है पतलापन ग्रेवी यह पतलापन जो है सबजी से हट जाता है मलाई से थोड़ी गाड़ी सी अच्छी से मिक्स हो जाती है फूड क्रीम डाले या फिर मलाई डाली जिए दो चमच फ्रेश मलाई जो होती है दूद की तो मैंने घी बनाना होता है तो उसके लिए मैंने एकठा की थी आज भी डाली थी मैंने ताजी वाली तो वही वाली मैंने उठा ली इसमें डालने के लिए जूरी नहीं की फूड क्रेम ही डालने है यह देखें कितनी अच्छी सबजी बन चुकी हमारी तो यह सबजी जो है आप इसे ऐसी भी खा सकते हैं यह तो हुई हमारी सुखी सबजी टाइप तो लेकिन आज मैं थोड़ी सी ग्रेवी बनाऊंगी इसी में अगर आपको ग्रेवी बनानी है तो इसी में फोड़ा सपाहिं ढालके तौ इसकी ग्रेवी को थोड़ा जैदा कर दीजी वह वहली Megrevy भी घनी सी ही होगी पते देनी होगी तो ऐसी भी आप चावलों के साथ भी खाए सकते हैं और चपाति के साथ भी खा सकते हैं तो हम थोड़ी मेन के लिए लिट को लगा लेंगे हमें फ्लेम को हमें स्लो रखना है बिल्कुल क्योंकि एक तो इसमें ग्रेवी कम है तो जल ना जाए नीचे से इसलिए हमें स्लो फ्लेम पे ही रखना है लिट लगा कि थोड़ सी पका लें जब तक देखना है हमें कि हमने जो लिट लगाने की ज़रूरत हमें कब कब पढ़ेगी वो तब तब पढ़ती है जब जैसे लगता है कि हमारे आलों के अंदर तक ही मसाला नहीं गया है भी तक आलों अलग से ही दिखाई दे रहे हैं या कुछ ऐसे सलो फ्लेम पे जितनी दे तक आप सबसी को रखेंगे तो सारे मसाले आपने आप ही सबसी के अंदर तक चले जाएंगे अच्छे से ये देखें आप ये सब्जी ऐसे भी खा सकते हैं ये तो हुई सूखी सब्जी चपाती के साथ खाएं या चावर के साथ खाएं बहुत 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 टेस्टी होती है बहुत टेस्टी बनती है ऐसी सबसी इस तरह से बनाएगे आलू बहुत ही टेस्टी है यकीन मानिए आप भी बना कर देखिएगा ज़रूर और कमेंड में बताईएगा कि कैसी बनी थी आपकी सबसी फिर से एक दो बार ढखकर लगाके थोड़ा सा स्लो फ्रेम पे रखके पका लें अच्छे से यह देखें कितनी अच्छी लग रही है और खुश्बू खुश्बू का तो क्या कहना जैसी खुश्बू है वैसा ही स्वाद होगा सबसी का तो मेरे को आज बनानी है थोड़ी और हमने जाबर के साथ खानी है थोड़ी ज्यादा झालेंगे चिली फलेक्स टालतें इस सटेज पर जब सबजी बन जाए तो चिली फलेक्स टालतें आमचूर पौरडर डालतें और थोड़ी मिच हमने पहले डाली थी परीक ये करके पीसिज में हरी मिच और थोड़ी सी अभी डाल देंगे और फिर धन्या डाल देंगे देख लीजी आप सबजी का क्या रंग रूप है कितनी अच्छी लग दी है देखने में भी और खाने में तो उससे कहीं ज़्यादा स्वाद होगी आप अच्छे से इन जीजों को मिक्स कर लेंगे लाजवाब सबजी बने है सच में आप देख लीजिए आप कुद भी बना के देख लीजिएगा इतना टाइम भी नहीं लगता है सबजी को कट करने में टाइम लग जाता है लेकिन सबजी जब बनाते हैं तो सबजी फटाफट से बन जाती है यह देखें आप इसे सूखी भी खा सकते हैं चपाती के साथ, चावल के साथ, परांठी के साथ, पूरी के साथ भी खा सकते हैं यहां तक तो यह सूखी सबजी बन गई है आलूओं की बहुत बहुत ही तेस्टी अब हम इसमें धूर असा पाइं डालेंगे लिड लगाकर स्लो फ्लेम पे पकाएंगे तो वो वल सबजी भी तैयार हो जाएगी थोड़ी ज्यादा ग्रेवी बाली पहले इसको देख लें कितनी अच्छी बनी है ये देखें जरूर से जू बनाईएगा और बच्चे भी मांग मांग कर खाएंगे ये आलों की सबजी ये देखें अब हम इसमें पानी डालेंगे सबजी में थोड़ा सा जैदा नहीं डालना है लेकिन पानी कौन सा डालना है पानी हमने गरम किया हुआ डालना है पहले से ही पानी को गरम कर लें अगर ठंटा पानी डालेंगे तो पहले वो पानी को गरम होने में कितना टाइम लग जाएगा और साथ में सबजी यह से थोड़ सी फीकी-फीकीजी हो जाएगी तो पाने को पहले से ही गरम कर लें तो गरम पाने ही डालें इसमें तो सबजी को अब हम लिड लगाके स्लो फ्लेम पे फिर से पका लेंगे कोई पांट-छे मिनट पका लेंगे ये देखें सब्जी का तेल फिर से निकलाया है कितनी अच्छी बनी है सब्जी आपना कर देखीगा जरूर मेरी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई होगी तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बैल आइकन के साथ ताकि मेरी जो आने वाली रेसिपी होगी नियू भली वो आप तक पहुँच जाएगी नोटिफिकेशन के द्वारा और आप मेरी वीडियो को ये नियू रेसिपी को अच्छी से वाच कर सकेंगे और मेरी इस रेसिपी को लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा ताकि सभी इस रेसिपी को बना सकें बहुत मेनत लगती है वीडियो बनाने में प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेला आइकन को भी प्रेस करना और और पे क्लिक करना और पे क्लिक करने से वीडियो आप तक पहुंच जाएगी और आप उसको वाच कर सेखेंगे थेंक्यू थेंक्स पो वाचिंग खयाल रखें अपना